नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel UK video world में। दोस्तों, हमारी पिछली वीडियोस में आपके काफ़ी कमेंट आए थे, अच्छा रिस्पांस मिला था। तो दोस्तों, काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि चौहान के बारे में भी, चौहान जो राजपूत हैं उनकी हिस्ट्री के बारे में भी एक वीडियो बनाए। तो दोस्तों, हमने इंटरनेट से काफ़ी जानकारियाँ जुटाई जो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के साथ बने रहिए और अंत तक जरूर देखिए इस वीडियो को, क्योंकि काफ़ी रोचक जानकारियाँ हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, चौहान राजपूतों को चाहूमन नाम से भी जाना जाता है। चाहूमन ही वो पुरुष थे जिनकी वजह से chauhan vansh की उत्पत्ति हुई थी। चाहूमन सभी राजपूतों में सबसे बहादुर हुआ करते थे। चाहूमन की कुल 26 शाखाएं हैं। हाड़ा, देवड़ा, सोनगरा आदि अपनी वीरता के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों, चाहूमन का मतलब होता था चार हाथों वाला, यानी चतुष्कोण। इसका ये मतलब है कि जिसके पास इतना बल था कि चार भुजाएं भी कम पड़ जाती थी। तो दोस्तों, एक पौराणिक कथा के अनुसार राक्षसों से लड़ने के लिए ब्राह्मणों द्वारा कुछ वीर भेजे गए थे। उनमें से केवल चौहान ही वो राजपूत थे जिन्होंने उन राक्षसों को हराया था। तो दोस्तों, माउंट आबू की पहाड़ियों पर कुछ भिक्षु और ब्राह्मण यज्ञ कर रहे थे उस जमाने में, पुराने जमाने में। तो कुछ राक्षस वहां आए और उन्होंने भिक्षुओं को परेशान करना शुरू कर दिया। इसलिए भिक्षुओं ने राक्षसों को रोकने के लिए एक यज्ञ कुंड का निर्माण कराया। राक्षसों ने यज्ञ कुंड में हड्डियां और मांस फेंकना शुरू कर दिया था। इसलिए राक्षसों को रोकने के लिए भिक्षुओं ने भगवान महादेव की प्रार्थना शुरू कर दी। लेकिन प्रार्थना के बाद अग्निकुंड से एक पुरुष पैदा हुए, लेकिन वह किसी योद्धा की तरह तो लग ही नहीं रहे थे, इसलिए भिक्षुओं ने उसे द्वारपाल बना दिया। इसके बाद दूसरा पुरुष उस अग्निकुंड से पैदा हुआ, उसका नाम चालुक रखा गया। इस तरह तीसरा पुरुष अग्निकुंड से निकला, ब्राह्मणों ने उसे parmar नाम दिया। उसे राक्षसों से लड़ने के लिए भेज दिया गया, लेकिन वह राक्षसों से युद्ध करते हुए हार गया। ब्राह्मणों ने फिर से प्रार्थना शुरू कर दी और आखिरकार अग्निकुंड से एक पुरुष पैदा हुए जो युद्ध के कपड़े पहने हुए थे, उनके ललाट पर तेज था। उस पुरुष के हाथ में धनुष और दूसरे हाथ में तलवार थी। ब्राह्मणों ने उसे चौहान नाम दिया। ब्राह्मणों ने चौहान को राक्षसों से लड़ने के लिए भेज दिया और वह राक्षसों से लड़ने लगा और आखिरकार वही राक्षसों को हराने में सक्षम रहा और उसने राक्षसों पर विजय प्राप्त कर ली। राक्षसों को हराने से भिक्षु और ब्राह्मण बहुत खुश हुए। चौहानों ने अपना नाम उसी चौहान पुरुष की वजह से पाया। पृथ्वीराज चौहान भी इसी chauhan vansh में पैदा हुए थे। अनहिल मतलब होता है प्रथम पुरुष को चौहानों का आदि पुरुष कहा जाता है। अनहिल से पृथ्वीराज चौहान तक कुल मिलाकर चौहानों के उनतालीस राजा हुए। चौहानों को 24 शाखाओं में बांटा गया है। वर्तमान समय में कोटा और बूंदी राजस्थान के chauhan vansh काफ़ी मशहूर हैं। गागरोन के खींची, सिरोही के देवड़ा, जालोर के सोनगरा, सूर्यबह और सांचोर के चौहान, पावागढ़ के पावेची अपनी बहादुरी के लिए लोकप्रिय हैं। और आधुनिक समय में chauhan vansh महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और उत्तर भारत के कई राज्यों में फैले हुए हैं। ऐसा माना जाता है कि पुराने समय में मैदानी हिस्सों में भयंकर महामारियां फैल गईं, जिससे कई राजपूत वंश पहाड़ों की तरफ आ गए और पहाड़ों में बस गए। और आज chauhan vansh UTTARAKHAND, कुमाऊं, गढ़वाल, himanchal आदि पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी chauhan vansh की जानकारी जो हमने इस वीडियो में बताई। ये जानकारी हमने इंटरनेट से जुटाई है दोस्तों। ये वीडियो आपको पसंद आया तो ज़रूर लाइक एंड शेयर करें इस वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। और आगे भी हम ऐसी जानकारियाँ जुटाते रहेंगे आपको। तो दोस्तों विदा लेते हैं आपसे, धन्यवाद बहुत बहुत आपका, थैंक यू.